वेरी गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम आपको हमारा पूरा कोर्स तो हो गया है ना, अब हम आपको रिवीजन कराएँगे। हाँ, रिवीजन के लिए सबसे पहले हम आपको बताएँगे कि आपको आपके इसमें परीक्षा में आएँगे कौन कौन से पाठ हैं। वैसे हमने सिलेबस भेज दिया है, इसमें आपका पाठ नौ आएगा, पाठ दस आएगा, A P J Abdul Kalam, ईदगाह और पाठ ग्यारह नहीं आएगा। नौ, दस, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, बस ये आएगा। सोलह पाठ नहीं आएगा। तो ग्यारह पाठ नहीं आएगा और सोलह पाठ नहीं आएगा, है ना। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। अब हम कराते हैं, देखते हैं कि आपको इस बार नए पैटर्न से आपके पेपर आएँगे। तो नौ पार्ट भी आएगा, तो नौ पार्ट में देखना है, नौ पार्ट अब्दुल कलाम में, और इनमें भी है ना, इन पार्ट में से पार्ट ग्यारह कौन सा नहीं आएगा, ग्यारह नहीं, सोलह नहीं आएगा और ग्यारह नहीं आएगा, है ना। तो आपको नौ दस पढ़ना है और पार्ट ग्यारह बकरी वाला नहीं आएगा। तो आपको देखना कि नौ इनमें आपको सही विकल्प पढ़ना है और सही विकल्प पढ़ना है, सही या गलत पढ़ना है, खाली स्थान पढ़ना है, प्रश्नोत्तर वो वाले पढ़ना, छोटे छोटे उत्तरों वाले। और देखो ये सही विकल्प, प्रश्न उत्तर, खाली स्थान, सही जोड़ी, सही या गलत पढ़ना है, याद करना है। और और पत्र, अनुच्छेद ये सब आएँगे। तो हम देखते हैं कि पाठ नौ में जैसे है, और प्रश्न उत्तर कौन से बड़े बड़े वाले नहीं याद करना है, छोटे छोटे वाले प्रश्न उत्तर याद करना है, जो कम एक या दो शब्दों वाले। ये तो सही विकल्प तो सारे पढ़ना है, है ना। पाठ नौ का, दस का, ग्यारह नहीं आएगा, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, है ना। ग्यारह और सोलह के नहीं आएँगे, कुछ नहीं आएगा पाठ में से नहीं आएगा। तो छोटे छोटे प्रश्नोत्तर आएँगे, इनमें भी बड़े बड़े नहीं आएँगे। डॉक्टर कलाम का जन्म कब और कहाँ हुआ, ये आ सकता है, है ना। कब हुआ, ये है देखो इसका उत्तर यहाँ है। डॉक्टर कलाम का जन्म पंद्रह अक्टूबर, ऐसे लिख सकते हैं आप, पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस को तमिलनाडु, तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ। तमिलनाडु के रामेश्वरम में। इतना ही बड़ा नहीं आएगा, एक एक दो दो शब्दों के उत्तर आएँगे केवल। उनके माता पिता का क्या नाम था, उनके पिता का नाम क्या था, जैनुलाब्दीन, और माँ का नाम आशिम, ये आ सकता है। पिता का नाम जैनुलाब्दीन और माँ का नाम आशिम। या दुराई कौन, सोलोमन कौन थे, उनके गुरु थे, ये आ सकता है। और ये बड़े वाले उत्तर नहीं आएंगे, तो केवल एक या दो शब्दों वाले उत्तर आएंगे आपको, हैं। तो इसको केवल ये करना है, इसमें खाली स्थान जो हो वो, और ये विराम चिन्ह जरूर पढ़ लेना है, हो सकता है विराम चिन्ह में आ जाए आपके, है ना। और देखो इसी तरह से ये पाठ पार्ट दस में भी छोटे वाले आएँगे। महमूद, ये सही विकल्प तो सारे आएँगे, सही विकल्प ये पूरे पढ़ लेना। अमीना अपनी कोठरी में कैसे, ये कुछ नहीं आएगा, बड़े बड़े कुछ नहीं आएँगे। कोठरी में क्यों रो रही थी या महमूद का सिपाही कैसा था, ऐसे ये वाले नहीं आएँगे। बड़े बड़े केवल कितने पैसे आएँगे, कौन से वाले प्रश्न आएँगे? ये किसने किससे कहा ये आ सकता है, किसने किससे कहा ये ज़रूर देख लेंगे, ये आएगा। और देखो इसमें से ऐसे बना के आ सकता है, ये कहानी, लेकिन आपको पढ़ लेना ध्यान से बहुत ज़्यादा है, तो इससे आपको पढ़ने में आसानी रहेगी, ठीक है। उसके अलावा बकरी और भेड़िया ये नहीं है, ये पाठ ही नहीं आएगा। पेट का दर्द ये आएगा, है ना। तो इसमें आपको क्या कर लेना है, ये ये तो विकल्प तो देखना ही है, है ना, उचित। और एक शब्द वाला वो देख ले, वो क्वेश्चन इसमें देखो है क्या, पेड़ ने लकड़हारे से क्या कहा, ये इतने बड़े बड़े क्वेश्चन आंसर कोई नहीं आएँगे, इसमें से कोई क्वेश्चन आंसर नहीं आएँगे, केवल सही विकल्प जरूर देख लेंगे इसमें से। और और क्या है, पार्ट इसमें बस इतना ही आएगा हमें लगता है। किसने किससे कहा में भी तो आ सकता है, तू मुझे क्यों काटता है, तो पेड़ ने कहा लकड़हारे से, है ना, इस तरह से। अब पार्ट तेरह में यात्रा जो पूरी ना हो सकी, इसमें कौन कौन से प्रश्न आएँगे, इसमें बहुत छोटा। मटायन से अमरनाथ की गुफा कितनी मील दूर थी, ये वाला आ सकता है, आठ मील दूर थी। रा, रास्ता दिखाने के लिए नेहरू जी के साथ कौन था, गडरिया था, ये भी आ सकता है। अब ये बड़ा वाला नहीं आ सकता, ये बड़े नेहरू दल ने बर्फीली नदियों कैसे पार किया, या हिम सरोवर का दृश्य कैसा था, हिम सरोवर तक पहुंचने में नेहरू जी को क्या क्या तकलीफ हुई, ये नहीं आ सकते, बड़े क्वेश्चन नहीं आएंगे, हैं, तो छोटे छोटे केवल आएंगे, आपको ये याद रखना है। और क्या आएंगे, पानी और रसगुल्ले में देखो, पानी सही विकल्प तो आएंगे ही सारे। भैया के रसगुल्ले लाने पर मुन्नू क्या गा रहा था, ये भी नहीं आएगा। बड़े भैया बल्ले हैं भैया मेरे भैया बल्ले बल्ले मुझे खिलाते हैं रसगुल्ले बल्ले बल्ले, तो बड़ा हो गया ना, इसलिए नहीं आएगा। भैया कैसे रसगुल्ले लाए थे, ठंडे ठंडे और मीठे मीठे, ये आ सकता है। और देखो और कौन सा, छोटे छोटे ऐसे आंसर वाले आएंगे, आपको सब देखना, जो छोटे आंसर एक या दो लाइन में होंगे वही आएंगे। ये और ये इस तरह से समान अर्थ वाले और विपरीत अर्थ वाले ये तो आएँगे ही, हैं, पर्यायवाची शब्द और विलोम शब्द आएँगे ही आपको। तो ये आपको उसमें से व्याकरण से भी पढ़ लेना है, व्या पर्यायवाची और विलोम शब्द, ठीक है ना। अब ये है अब्राहम लिंकन का पत्र है, ये आएगा अंतिम पाठ है ये, इसमें इससे ज़्यादा वो सोलह पाठ नहीं आएगा। तो इसके विकल्प तो सारे पढ़ ही लेना है। और और कौन सा छोटे जो आंसर होंगे वो ही आएंगे। खाली स्थान आ सकते हैं, सभी व्यक्ति वीर नहीं, सभी व्यक्ति न्यायप्रिय नहीं होते, इसका उत्तर होगा, देखें, सभी व्यक्ति न्यायप्रिय नहीं होते, वीर नहीं होते लिखा है क्या? इसको पाठ को पढ़ लेंगे आपको ध्यान से तब समझ में आएगा कि इसमें क्या लिखा है। सभी व्यक्ति न्यायप्रिय नहीं होते, वैसे ये है लगता है, ये सभी व्यक्ति न्यायप्रिय नहीं होते। तो पहले का उत्तर है इस खाली स्थान में सभी व्यक्ति न्याय न्यायप्रिय नहीं होते। मुझे पता है कि इसमें समय लगेगा, उसे हारना सिखाएं और जीत में खुश होना भी सिखाएं। वह अपने दिमाग की ताकत के बलबूते पर भरपूर कमाई करे। दिमाग की ताकत। मैंने अपने पत्र में बहुत कुछ लिखा है। तो ये खाली स्थान आ सकते हैं, है ना। तो ये खाली स्थान देख लेंगे, ये सही विकल्प देख लेंगे। और देखो बस यही है, है ना। ये वाला पार्ट तो आपके आएगा ही नहीं। अब इन्हीं में पाठों में से सही जोड़ियाँ भी आएंगी और किसने किससे कहा भी आएगा, किसने किससे कहा तो आपके उस वाले पाठ में है। और भी और भी बना बना के भी आ सकते हैं। ये सारे पाठ आपको अच्छे से रीडिंग भी कर लेना है। हम्म, और व्याकरण में जो व्याकरण में तो पूरे पाठ आएंगे वो वाले जितने हैं ना, तो उनमें वचन है और जो भी कुछ पाठ में व्याकरण में है आपके वो आएंगे सारे हैं। तो वो इस इन्हीं व्याकरण में से ही मैच the pair बन सकती है, हैं। और किसने किससे कहा तो उसमें से हो गया। और पर्यायवाची पूरे आएंगे, पर्यायवाची पढ़ लेंगे पूरे, और वो पढ़ लेंगे विलोम शब्द पढ़ लेंगे पूरे, और एक या दो शब्दों वाले प्रश्नोत्तर पढ़ लेंगे पूरे। और उसमें आपको व्याकरण में आपको क्या करना है, जुर्माना माफ़ी हेतु पत्र, पत्र एक तो पत्र कौन कौन से पत्र हैं आपके देखते हैं। सबसे पहले है संवाद लेखन है आपका, है ना? तो संवाद दो मित्रों का संवाद है और दो सहेलियों का संवाद है और दो ये अपनी हिंदी शिक्षिका के व्यवहार पर लिखे गए संवाद को पूरा करें। दो सहेलियों का ही मान लो, दो दोस्तों की बात हो रही है, लेकिन किस विषय में बात हो रही है? अपनी हिंदी की शिक्षिका के विषय में बात हो रही है। तो उसके विषय में आपको आठ, चार छः आठ लाइन की वो संवाद लिखना है, ठीक है ना? इसको पढ़ना है। और पत्र कौन से आएँगे? कहानी लेखन। कहानी लेखन में आपको और चित्र भी बनाते जाना है, लेकिन कहानी ये ध्यान रखना, कहानी जो लिखेंगे ये दो मित्र वाली कहानी मान लो तो छोटा सा चित्र ज़रूर बना देना। दो मित्र थे तो दो मित्र बना दो। हम्म और एक चोट, वो चोट लग गई थी, पैर टूट गया था तो फिर एक बना के उसका पैर थोड़ा सा वो कर दो। इस तरह से थोड़ी छोटी छोटी कहानियाँ, वो थोड़े थोड़े एक दो चित्र बना करके कहानी लिखना है, सचित्र कहानी लिखना है है ना? दो ही तो कहानियाँ आपकी, केवल बकरी वाली और ये कहानी, तो कहानी लिख लेना है। और वो अनुच्छेद लेखन, अनुच्छेद लेखन कौन सा आएगा आपको? जब मैं देर के कौन कौन से अनुच्छेद लेखन है आपके में देखते हैं। अनुच्छेद लेखन, हम्म, ये देखो ये हैं इतने सारे। जब मैं मॉल घूमने गई, या यदि मैं वृक्ष होता, या ये जब मैं दे वर्षा का एक दिन लिखाया था आपको हमने बता नहीं, ये आपको ये पढ़ सकते हैं। और जब मैं देर से घर पहुंचा, इस विषय पर भी लिख सकते हैं ना, मैं देर से घर पहुंचा, एक दिन स्कूल से छुट्टी हुई तो रास्ते में पानी बरसने लगा, तो हम अपने मित्रों के साथ मैं पैदल आ रहा था, तो रास्ते में हम लोग पानी बरसा में नहाने लगे और नहाते में खेलने लग गए, और इस तरह से घर पहुंचने में मुझको देर हो गई। तो देर से पहुंचा तो मुझे बहुत डर लग रहा था कि घर में मम्मी पापा मेरी डांट लगाएँगे, हैं, तो मैं डरते डरते घर में पहुंचा, पूरा भीग गया था, पानी से पूरा भीग गया था, मेरा बस्ता भी भीग गया था, हैं, तो मैं डर के घर, डरते डरते घर पहुंचा। लेकिन घर पहुंचते ही पापा ने प्यार से पूछा कि इतनी देर कहाँ रह गई, कहाँ हो गई तुमको, इतनी देर नहीं लगाना चाहिए। तब मैंने उनको बताया और उस देर देर से आने के लिए मैंने उनको सॉरी बोला, हैं। फिर मम्मी ने जल्दी कहा जल्दी से जाओ कपड़े बदलो, और फिर उन्होंने गरम गरम मेरे लिए पकौड़ी बनाई, फिर मैंने खाई और मैं खाकर चुपचाप सो गया। इस तरह से मम्मी ने समझाया कि ऐसे दोबारा कभी नहीं करना, जब यदि रुकना हो तो बता के रुकना है ना। इस तरह से जब देर से पहुँचे हो कभी तो इस तरह से लिख सकते हो, हैं। वर्षा का एक दिन तो आप वर्षा का ये लिखा ही है, इसको पढ़ लेंगे, है ना। तो इस तरह से आपको ये अनुच्छेद लेखन हो गया। और मुहावरे, मुहावरे ज़रूर पढ़ना है, मुहावरे वाला जो पाठ है ना वो ज़रूर पढ़ना है।
और ये शुद्धि शोधन नहीं, जो मुहावरे वाला पार्ट है, ये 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 पार्ट, ये पूरे मुहावरे आपको पढ़ना है। इनमें से कौन कौन से देखो, जैसे आंखों में धूल झोंकना है, या आग बबूला होना है, या उंगली पर नचाना है, घी के दिए जलाना है, और काम तमाम करना, नौ दो ग्यारह होना, टांग अड़ाना, घड़ों पानी पड़ना, मुंह में पानी भराना, घी के दिए जलाना, है ना, खुशी, इस तरह से आपको हाथ साफ करना, ये ये आपको पढ़ लेना है। इनको और इनको पढ़ के इनके अर्थ भी लिखना है और वाक्यों में प्रयोग भी करना है। इस तरह से आपका ये पार्ट पूरा हुआ, ठीक है ना। इस तरह से आपका ये ये रिवीजन पूरा हुआ। ये सही या गलत देखो ये लिखा हुआ है, तो सही या गलत भी देख लेंगे कि ये सही उत्तर कि गलत उत्तर है ना। इस तरह से आपका ये पूरा हो जाएगा, है ना। तो ये रिवीजन पूरा हुआ, अच्छे से पढ़ाई करना, अच्छे से पेपर देना। Okay, good day.